टीम इंडिया के लिए अंडर 19 वर्ड कप में कमाल की गेंदबाजी करने वाले राज लिम्बानी का नाम देश भर में चा चुका है उन्होंने अंडर 19 वर्ड कप में शांदार गेंदबाजी की और शिलिया के खिलाफ खिताबी मुकाबले में उन्होंने भारत को पहली सफलता दिलाई थी और इसी के साथ एक खास रिकॉर्ड भी उन्होंने अपने नाम दर्ज करा लिया था राज लिम्बानी ने फाइनल समेथ अंडर 19 वर्ड कप में छे मुकाबले खेले वे आइरलेंड के खिलाफ मुकाबला नहीं खेल सके थे लेकिन जितने मुकाबले राज लिम्बानी ने खेले उन्होंने सभी मुकाबलों में भारत को पहली सफलता दिलाई जी हाँ सभी मैचों में राज लिम्बानी ने ही भारत के लिए पहला विकेट चटकाया था और्शिलिया के खिलाफ फाइनल मैच में भी राज ने तस ओर में 38 रन देकर तीन विकेट हासिल की राज लिम्बानी ने बांगलादेश के खिलाफ खेले गए पहले मुकाबले में एक विकेट लिया था जो पारी का पहला विकेट था इसके बाद उन्होंने अमेरिका, निवजिलेंड और नेपाल के खिलाफ भी मैच का पहला विकेट चटकाया राज लिम्बानी ने सेमी फाइनल में लिये थे तीन विकेट राज लिम्बानी ने साथ एफरिका के खिलाफ खेले गए सेमी फाइनल मैच में भी शांदार गेंद बाजी की थी उन्होंने साथ रन देकर तीन विकेट हासिल किये थे राज लिम्बानी ने अभी पिछले हफते ही अपना उननीसवा जन्म दिन सेलिबरेट किया था उनका जन्म दो फरवरी 2005 को हुआ था वे गुजरात के रहने वाले हैं और उनका गाउं कच्छ में पढ़ता है हालांकि वे क्रिकेट के अपने सपने को पूरा करने के लिए वहां से करीब 550 किलो मिटर दूर बड़ोदा आ गए राज लिम्बानी का गाउं पाकिसान बॉर्डर से 27 किलो मिटर की दूरी पर है राज लिम्बानी के पिता ने उन्हें बच्पन में ही बोल दिया था कि या तो तुम अपने सपने को पूरा करने के लिए मेहनत करो नहीं तो हमारे खेत तुम्हारा इंतजार कर रहे है राज को बच्पन से ही क्रिकेट काफी पसंद था और उन्होंने अपना सपना पूरा करने के लिए दिन रात एक कर दिया राज लिम्बानी ने जो जुजहारूपन अंडर 19 वर्ड कप में दिखाया है अगर वे उसे आगे भी बरकरार रखते हैं तो राज लिम्बानी इंटरनेशनल क्रिकेट में भी खूब नाम कमा सकते हैं